एमएसडी वर्ल्ड के बेस्ट फिनिशर माने जाते थे, लेकिन बीते तीन चार मैचों से जिस तरह वो धीमे खेल रहे हैं, उनके इंटेंट पे भी सवाल उठने लगा है कि आखिर वो बल्ला चला क्यों नहीं रहे हैं, उनके हेलीकॉप्टर शॉट्स जो थे वो कहाँ चले गए, लॉफ्टेड शॉट्स जो वो खेलते थे वो कहाँ चला गया, और उनके नाम का जो खौफ था वो आखिर क्यों खत्म होते जा रहा है। इस मुद्दे पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ खुद मौजूद हैं उनके स्कूलिंग क्रिकेट के टाइम के कोच चंचल भट्टाचार्य जी। उनसे हम सीधे बातचीत करते हैं। सर, क्या मसला है ये धोनी जो है वो बल्ला क्यों नहीं चला रहे हैं? सेटल करने में अगर इतना वक्त लगेगा, क्या टीम का बैलेंस उनके दिमाग में आने लगता है कि मेरे पीछे कोई नहीं है? किस तरह से प्रेशर में आखिर क्यों खेल रहे हैं? क्योंकि बेस्ट फिनिशर माने जाते थे और स्लॉग ओवर्स में उनसे बढ़िया कोई प्लेयर नहीं था।
देखिए, ऐसा है कि पिछला जो मैच हुआ अफगानिस्तान के साथ, तीन चार मैचों की आपने चर्चा की, तो मैं पहला ही से शुरू करता हूं कि अफगानिस्तान के साथ जो मैच था उन्होंने स्लो खेला, सबको ही बताया, लेकिन अगर वो स्लो नहीं खेलते तो टीम की परिस्थिति और खराब होती है। हो सकता था, अब जीत गया, भारतीय टीम जीत गई है, ये बधाई के पात्र है, लेकिन अगर वो नहीं होता तो 200 से कम रन बनते।
इंग्लैंड वाले में तो हार, हम लोग हार ही रहे थे, लूज करने के लिए कुछ नहीं,
मैं मैं मैं, मैं वही कह रहा हूँ। उसके बाद प्रेशर उन पर थोड़ा ज़्यादा है। जब सचिन भी खेलते थे तो सचिन पर यह था कि वो सेंचुरी बनाए, सबके दिमाग में ही, तो उन पर भी एक दबाव है, मनोवैज्ञानिक दबाव जिसको कहते हैं, कि उनसे उम्मीदें काफ़ी हैं लोगों को, उस पर वो खरा उतर रहे कि नहीं उतर रहे वो तो बात की चीज़ है, लेकिन उस दिमाग का वर्ल्ड कप ऐसा एक टूर्नामेंट है कि जहां सभी लोग चाहते हैं जीत, जिसके कारण उनको प्रेशर थोड़ा ज़्यादा है। कप्तान ने भी उनको हौसला दे रहा है कि भाई वो खेले, कुछ ना कुछ। इतनी अच्छी बॉलिंग इंग्लैंड के खिलाड़ियों ने किया है कि विकेट तो उसको मानना थोड़ा सा, और उनको थोड़ा एडजस्ट करने में टाइम लग रहा है, ये थोड़ी सी परेशानी हो रही है।
विकेट टू विकेट बॉलिंग,
लेकिन आज की
जबकि पहले ऐसा नहीं था, पहले माने right from the ball, first ball go हो जाते थे।
ji लेकिन अब है कि उनके कंधे में थोड़ा बोझ है। जब आप पर कुछ लोग उम्मीद करते हैं तो आप भी चाहते हैं कि हम उस पर खरा उतरे, वो चीज़ कहीं ना कहीं थोड़ा मिस हो रहा है। लेकिन मेरा पूर्ण विश्वास है व्यक्तिगत, आज के मैच में आपका जो उम्मीद है उस पर वो हंड्रेड परसेंट वो खरा उतरे।
सर दादा एक और सवाल था ये कि आप देखिए, जब जब हमारी टीम जीती है, चाहे वो तिरासी हो, 2011 हो, स्टार स्टडेड टीम रही है। आप 2011 को देख लीजिए, हमारे पास तेंदुलकर थे, सहवाग थे, गौतम गंभीर, युवराज सिंह, सुरेश रैना, इतना लंबा लाइन था, विराट कोहली खुद भी थे, एमएसडी थे। तो कोई जो अच्छे खिलाड़ी होते हैं ना, जो फिनिशर्स होते हैं, कि अगर हम नहीं चले तो दूसरा कोई मैच जिता के ले आएगा, अगर तेंदुलकर नहीं चले तो युवराज ले जाएगा मैच निकाल के, गौतम गंभीर निकाल के ले जाएंगे, धोनी निकाल के ले जाएंगे। वो लैक कर रहा है क्या अभी भारतीय टीम में वो वो उस तरह का? देखिए
नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। देखिए क्या है, आ, मैं अपना व्यक्तिगत शेयर करना चाहता हूँ। उस जब आप द्रविड़ की बात करते हैं तो द्रविड़ जब तक या सचिन तेंदुलकर जब तक क्रीज में रहता,
हम 2011 की बात करें जब भारत वर्ल्ड कप जीती थी, उस समय का टीम देखिए।
हम वही बता रहे हैं, जब भी वो खिलाड़ी जब हुआ करते थे तो एक साइड से टिका हुआ रहता था, लेकिन अब के जो है कब कौन कहाँ आउट होगा ये बताना रोहित को छोड़ के अभी जो परफॉर्मेंस है, धवन आपके पास नहीं है, आपने पंत को बात किया लेकिन पंत भी अभी नया है, आप उस पर दबाव नहीं डाल सकते। आज अगर वो पहला मैच खेल रहा, दूसरा मैच वर्ल्ड कप के नजरिए से, इंटरनेशनल करियर हम नहीं बता रहे, उसको थोड़ा सा टाइम लगेगा, आप उस पर भी दबाव नहीं बना सकते हैं। वो जो खेला ठीक है, उसको धोनी को ऊपर भेजना चाहिए था उस जगह चार नंबर पर जो बड़े क्रिकेटर्स उसको क्या कि धोनी को थोड़ा सेट करने में अभी उसके ऊपर प्रेशर है, उस प्रेशर को निकालने के लिए आप वो सोच रहा है कि हमारे बात कोई नहीं है, ये चीज जो है उसके बाद वो लग रहा है कि हम जब फिनिशर है तो हम भी फिनिश करें।
यस, यही हम बता रहे हैं।
उन्होंने देखिए जब लास्ट आप इंग्लैंड की मैच की जब चर्चा कर रहे हैं, उन्होंने दो तीन शॉटें खेली, लेकिन बल्ले में कहीं इतनी अच्छी एक्यूरेसी बॉलिंग हो रही है कि वो मारने में थोड़ा सा दिक्कत हो, मैंने मिस कर रहे हैं कहीं ना कहीं, तो उसको आज के मैच में आप फिर वो धोनी देखने को आज मिलेगा आपको।
धन्यवाद सर। तो आज फिर पुराने धोनी दिखेंगे, उसी फॉर्म में दिखेंगे, लेकिन कहीं ना कहीं टीम का जो बैलेंस है वो पहले के बनिस्बत कहीं ना कहीं कमजोर जरूर है, क्योंकि पहले जो था 2011 से अगर हम कंपेयर करें तो ये दिमाग जो बड़े प्लेयर्स हैं उनके at the back of mind जरूर आ रहा है कि अगर हम आउट हो गए तो हमारे पीछे कोई नहीं है, और यही वजह है शायद उनके ऊपर इस प्रेशर का। कैमरामैन राकेश तिवारी के साथ सत्यजीत कुमार, रांची।